हेलो दोस्तों, I am नवीन और इस वीडियो में मैं करने वाला हूँ क्लास नाइन्थ का क्वेश्चन जो कि मैंने चैप्टर heron's formula से लिया है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो देखिए समय में दिया है if every side of a equilateral triangle is doubled then find the percentage increase in the area of triangle. तो यहाँ पर ये कह रहे हैं कि एक equilateral triangle की हर साइड को डबल कर दिया जाए तो कितना परसेंट इंक्रीज होगा एरिया ऑफ triangle. तो मैं यहाँ पर एक रफली फिगर बना लेता हूँ triangle की। तो ये मान लीजिए कि इसकी जो साइड है वो ए है, सारी साइडें ए होंगी क्योंकि सभी साइड इक्वल होती हैं। तो मैं यहाँ लिख लेता हूँ कि let side of equilateral triangle equal to A. हम यहाँ एरिया का फॉर्मूला लिख लेते हैं कि एरिया ऑफ equilateral triangle ये होता है root three upon four A square. देखिए जब साइड ए है तो एरिया है root three upon four A square. अब हम यहाँ साइड को डबल कर लेते हैं। If side of equilateral triangle doubled, तो जब साइड डबल हो जाएगी तो वो हो जाएगी टू ए, ठीक है। Then हम न्यू एरिया निकाल लेते हैं, तो हम यहाँ लिख लेंगे the new area equal to, तो हम देखिए पहले फॉर्मूला लिख लेते हैं जो नॉर्मल है फॉर्मूला कि root three upon four A square. अब हम यहाँ ए की जगह पर टू ए पुट करेंगे, तो यहाँ पर हम लिखेंगे रूट थ्री अपॉन फोर और यहाँ ए की जगह पर टू ए पुट करेंगे तो इस तरह से लिखेंगे इसको टू ए और बाहर स्क्वायर। तो यहाँ पर कैलकुलेट करें तो ये आ जाता है रूट थ्री, यहाँ पर टू का स्क्वायर हो गया फोर और यहाँ ए स्क्वायर और अपॉन में है फोर, यहाँ पर मल्टीप्लाई का साइन डाल देंगे बीच में। अब यहाँ हम देखें तो फोर से फोर कैंसिल कर सकते हैं, तो यहाँ फोर से फोर ये कैंसिल, तो इस तरह से यहाँ आ जाता है रूट थ्री ए स्क्वायर जो कि नया एरिया है साइड डबल होने के बाद। तो देखिए जब साइड डबल नहीं थी तब ये था एरिया और जब साइड डबल हो गई तो रूट थ्री ए स्क्वायर हो गया। अब हम ये निकाल लेते हैं कि कितना एरिया इंक्रीज हुआ है। तो मैं यहाँ पर लिख लूँगा कि इंक्रीज एरिया। अब देखिए जो इंक्रीज एरिया है वो कैसे निकलेगा, अगर हम इस एरिया में से जो बड़ा है उसमें से घटा देते हैं जो पुराना एरिया है, तो यानी कि मैं लिख लूँगा रूट थ्री ए स्क्वायर में से मुझे घटाना होगा रूट थ्री अपॉन में फोर ए स्क्वायर। तो इसके नीचे कुछ नहीं तो वन लगाएंगे। तो यहाँ पर मैं लिख लेता हूँ, पहले दोनों का एलसीएम ले लेंगे फोर, तो वन की टेबल में फोर जो है फोर पे आएगा, तो फोर को ऊपर से मल्टीप्लाई करेंगे तो यहाँ लिखेंगे root three four A square minus four की टेबल में फोर वन पे आएगा, वन को ऊपर से मल्टीप्लाई करेंगे तो लिखेंगे रूट थ्री ए स्क्वायर। यहाँ पर मल्टीप्लाई का साइन डाल देते हैं, इसको मैं रीराइट करके यहाँ लिख लेता हूँ। ये इसको इस तरह से लिखना चाहिए हमें कि फोर फिर रूट थ्री ए स्क्वायर फिर माइनस का साइन फिर root three A square upon में फोर। तो यहाँ पर देखिए जब हम इनको लेस करेंगे तो फोर में से बन गए थ्री, तो हम यहाँ पर लिखेंगे three root three A square upon में फोर। हमने यहाँ पर इंक्रीज एरिया निकाल लिया। अब हम परसेंटेज निकाल लेते हैं कि कितना इंक्रीज हुआ है। तो परसेंटेज इंक्रीज, तो इसके लिए हम जो भी इंक्रीज हुआ है वो ऊपर लिखेंगे, अपॉन में लिखेंगे जितना प्रीवियस था, पहले जितना था प्रीवियस एरिया इसका, और इनटू में करेंगे हंड्रेड। तो देखिए अब इंक्रीज लिख लेते हैं सबसे पहले यहाँ तो इंक्रीज का मतलब हो जाएगा three root three A square upon में फोर, ये इंक्रीज हुआ है। इस अपॉन के लिए हम डिवाइड का साइन लगाएंगे। प्रीवियस एरिया था root three upon four A square और इनटू में हंड्रेड। तो देखिए जब P upon Q divide by R upon S हो तो हम क्या करते हैं, P अपॉन क्यू को नहीं छेड़ना हमने और डिवाइड को मल्टीप्लाई का साइन बनाना है और यहाँ जो भी है रेसिप्रोकल कर देना है। तो S ऊपर चला गया और आर नीचे, तो यहाँ पर यही करेंगे हम। तो इसको लिख लेते हैं three root three A square upon में फोर, यहाँ मल्टीप्लाई का साइन, इसको रेसिप्रोकल कर दो, फोर अपॉन में रूट थ्री ए स्क्वायर और इनटू में हंड्रेड। तो यहाँ पर देखिए अब फोर से फोर ये कैंसिल हो जाएगा और रूट थ्री ए स्क्वायर से रूट थ्री ए स्क्वायर ये कैंसिल हो जाएगा। अब हमारे पास थ्री मल्टीप्लाई हंड्रेड बचा है, तो इसका मतलब हम ये कह सकते हैं कि थ्री हंड्रेड, तो थ्री हंड्रेड परसेंट एरिया जो है वो इंक्रीज हुआ है। तो मैं आशा करता हूँ आपको सम समझ में आया होगा। इसी तरह के बहुत से सम्स क्लास नाइन्थ के लिए पहले से अपलोड हैं, आप उन्हें देख सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और नए सम के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।